नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महज 250 रुपय प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वेब पोर्टल तयार है रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आय अर्जित करें अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाए मायाट्यूटर डॉट कॉम हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगा कर जीवन यापन करते हैं लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं प्रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेने की कोई आवश्यक्ता नहीं है साथ ही अब आप जूम अप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाएं ले एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन छात्र मिलते हैं इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाय बन गया है यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाय नहीं है अपने कौशल को साबित करी बहतर आए प्राप्त करी अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रती माह में आनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आय अर्जित करें अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाए प्रशन एक कौन उप्योग कर सकता है mytutor.com दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी यह बहुत महेंगा है लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं प्रोबोटिक्स क्लास क्या है प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं है जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाओं लिए छातरों को ट्यूशन कक्षाओं देने के क्लिए किया जा सकता है शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है देखें माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पीएस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन यह सब विश्चय जैसे सभी विश्चयों में कक्षाएं ले सकते हैं शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं? फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पाइमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधेक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है जी हाँ बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजी करन कैसे करें। डेमो कैसे प्रापत करें। अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन करें। पहले इस form को भरेन, नियम और शर्ते स्वीकार करें रजिस्टर पर क्लेक करें अपने mail पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियन mail खोलें सक्रियन लिंक पर क्लेक करें Member login का चयन करने के बाद अपना mail ID और password दर्ज करें और फिर login करें यह आ, Google के साथ login चुने देमो अब तैयार है अपनी profile संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्य क्रम और module बनाएं देमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है क्रिप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं पार्थ्यक्रम असी मित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मित चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पाठ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें इस पर हर जगह विडियो होंगे आए इन विडियो को देख मैं एक छात्र हूं क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा नहीं यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं लेकिन ट्यूशन फीस सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ पाठ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता वाट्सेप नंबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिक्षकों के वाट्सेप पर चैट कर सकते हैं यहां शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉगिन करने की आवश्शकता है एक रजिस्टर क्या है? लॉगिन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं तो आपको पंजी करन करना होगा यदि आप एक छात्र हैं तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा मत भूलो यदि आप एक छात्र हैं तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें. यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे. सबसे पहले छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा. इन सभी फॉर्म को भरें. आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें. एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें. रजिस्टर अब पूरा हो गया है. अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं. चयन करें. मेंब पहुँज. अपनी मेल आईडी और एक्षकों को खोजें. जिनकी आपको आवश्यक्ता है. इसके लिए यहां खोजें. आपको आपके किया है. आपके किसी झापक्या है. इसके किसी फगल झाल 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 झाल